हिंदू मान्यता के अनुसार पुराणों में कहा गया है कि भगवान शिव के बारह पवित्र ज्योतिर्लिंग है। ज्योतिर्लिंग एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है रोशनी का प्रतीक। भगवान शिव के बारह पवित्र ज्योतिर्लिंग कोई सामान्य शिवलिंग नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि इन सभी बारह जगहों पर भोलेनाथ ने खुद दर्शन दिए थे, तब जाकर वहां ये ज्योतिर्लिंग उत्पन्न हुए। उन्हें द्वादश ज्योतिर्लिंग के रूप में जाना जाता है। भगवान शिव की बारह ज्योतिर्लिंग देश के विभिन्न हिस्सों में स्थित है। हिंदू मान्यता के अनुसार जब तक महादेव के इन बारह ज्योतिर्लिंग के दर्शन नहीं कर लेते, आपका आध्यात्मिक जीवन पूर्ण नहीं हो सकता। इन ज्योतिर्लिंग के दर्शन, आराधना, पूजा से उपासकों के जन्म जन्मांतर के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। वे भगवान शिव की कृपा का लाभ पाते हैं। आइए जानते हैं भगवान शिव के इन बारह पवित्र ज्योतिर्लिंगों के बारे में। पांचवा ज्योतिर्लिंग वैद्यनाथ है। यह लोकप्रिय ज्योतिर्लिंग झारखंड में स्थित है। ऐसी मान्यता है कि यहाँ पूजा करने से आपके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इस ज्योतिर्लिंग की कथा असाधारण पंडित और दुष्ट रावण से जुड़ी है। ऐसा कहा जाता है कि एक बार दशानन हिमालय पर भगवान शिव की बहुत कठोर तपस्या कर रहा था। वह अपना सिर एक एक करके भगवान शिव को अर्पण कर रहा था। इसी तरह जब वह अपना दसवां सिर चढ़ा रहा था, तब महादेव आए और रावण से कोई भी वरदान मांगने को कहा। फिर उस समय रावण ने कहा कि वह चाहता है कि भगवान शिव उसके साथ लंका शहर जाए और वहां स्थापित हो जाए। वर्तमान में भोलेनाथ ने रावण की इस प्रार्थना को स्वीकार किया, परंतु फिर एक शर्त रखी कि अगर ये शिवलिंग को उसने बीच रास्ते में कहीं भी जमीन पर रख दिया है तो वह वहां अनंत काल के लिए स्थापित हो जाएंगे। रावण ने इस शर्त को स्वीकार किया और ज्योतिर्लिंग के साथ लंका की ओर प्रस्थान किया। भगवान शिव की इस वरदान से देवता बेहद निराश, दुखी और तनावग्रस्त थे, क्योंकि वे भोलेनाथ को लंका जाते हुए नहीं देख सकते थे। फिर उस समय सभी दिव्य प्राणी देवता विष्णु के पास गए, ये समस्या का समाधान खोजने के लिए प्रार्थना की। कहा जाता है कि तब भगवान विष्णु ने ऐसी लीला रची कि रावण को रास्ते में लघुशंका आए और वह शिवलिंग एक चरवाहे को दे दिया और गायब हो गया। हालांकि उस ग्वाले ने उस शिवलिंग को वहीं जमीन पर रख दिया और शर्त के मुताबिक ज्योतिर्लिंग वहां स्थापित हो गया। ऐसा कहा जाता है कि इस लीला को बनाने के लिए भगवान विष्णु स्वयं उस चरवाहे के रूप में आए थे। इस प्रकार से उत्पन्न हुआ वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग। के बारे में अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें, अपने दोस्तों से शेयर करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएगा ताकि आने वाले नए वीडियो के Notification आपको सबसे पहले मिले।